Hello dear students, welcome to our channel Medico Nursing Classes. Today we are going to discuss about body fluid intake and output. अब तक की क्लासों प्रीवियस इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस और fluid and electrolyte की जो क्लासें थी उन क्लासों के अंदर हमने देखा है कि बॉडी fluids कैसे होते हैं, कौन कौन से कंपार्टमेंट में कितना परसेंटेज ऑफ बॉडी फ्लूइड है वो प्रेजेंट होता है। साथ ही साथ हमने ये देखा कि बॉडी fluids का मूवमेंट कैसे होता है। हमने उसमें देखा ऑस्मोसिस है, फिल्ट्रेशन है, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर है, ऑन्कोटिक प्रेशर है, ऑस्मोलैरिटी के बारे में हमने पढ़ा। नेक्स्ट हमने देखा था कि बॉडी फ्लूइड के मूवमेंट के बाद हमने देखा था बॉडी फ्लूइड का ट्रांसपोर्टेशन, कि बॉडी fluids का ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, कैसे वो मैं कि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट का जो एक्सचेंज है वो किस तरीके से हो रहा है, वो सारा कुछ हमने अब तक की क्लासों में देख लिया। प्लीज़ अगर किसी स्टूडेंट ने अगर वो क्लासें अटेंड करी है और कोई अटेंड कर रहा है तो प्लीज़ उस उन क्लासों के अंदर किसी को भी कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। क्लासें अटेंड हो रही है उसके रेस्पॉन्स हमारे पास कमेंट से आ रहे हैं, थैंक यू सो मच उसके लिए। आगे भी आपके जो कमेंट्स हैं वो हमारे लिए एक मोटिवेशन का काम करते हैं और हम उसके लिए उसमें उस मोटिवेशन से हम आपके लिए रोज़ नया कुछ ना कुछ नया topic nursing officer recruitment examination की प्रिपरेशन में आपको मदद करने की कोशिश कर रहे हैं। प्लीज़ ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिएगा। आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। हमारी body fluid fluid and electrolytes के अंदर आज का हमारा टॉपिक होगा body fluid intake and output की इनटेक और आउटपुट कैसे होता है। ठीक है, इनटेक और आउटपुट की बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं Fluid intake की। Fluid intake की बात करें तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर जो भी फ्लूइड है वो इनटेक कहाँ से हो रहा है। ठीक है, तो इनटेक की बात करें तो हाँ, या तो हम पानी पी रहे हैं, ठीक है, ऑरली इंजेस्टेड लिक्विड हो सकता है, वाटर इन फूड, मान लीजिए आपने कोई लिक्विड फूड है वो लिया हो, सेमी सॉलिड फ्लूइड, उसमें आपके साथ वाटर गया है। और ऑक्सीडेशन, जो भी जब भी जब भी जो जो भी कोई हम फूड लेते हैं उसका जब भी मेटाबॉलिज्म होता है तो उसका उसके अंदर एक प्रोसेस होती है ऑक्सीडेशन की। और ऑक्सीडेशन की प्रोसेस के अंदर क्या होता है, ten M L, about ten M L of water है वो हर बार ऑक्सीडेशन की प्रोसेस के अंदर क्या होता है, रिलीज होता है। तो यहाँ पर बॉडी Fluid intake के देखिए आप, पहला था हमारा बॉडी Fluid intake की बात करें तो ओरली इंजेस्टेड लिक्विड्स, हो सकता है कि आप ड्रिंकिंग वाटर, यहाँ पे हम सिंपल एग्जांपल लेके चलते हैं, ड्रिंकिंग वाटर, ठीक, ये पानी पिया है। दूसरा है वाटर इन फूड, हो सकता है आपने कुछ भी लिक्विड फूड हो, लिक्विड फूड खाया हो, उस वजह से भी आप उस उसके थ्रू भी आप क्या ले सकते हो, ओरली इंजेस्टेड फूड है वो आप फूड जो भी वाटर है वो इंजेस्ट कर सकते हो। जैसे कि लिक्विड में आपने कुछ जूस वगैरह पिया हो, ठीक है, कुछ आपने जैसे कोल्ड कॉफ़ी होती है अपनी, मिल्क होता है, ठीक है, ये सारे अगर आपने मिल्क है, बटर मिल्क है, ये सारी चीज़ें अगर पी रहे हैं तो वो क्या है, ओरली इंजेस्टेड लिक्विड ही है हमारे लिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा water form in oxidation process of food. जब फूड का मेटाबॉलिज्म होता है, जो कुछ भी आपने खाया जब उसका मेटाबॉलिज्म होता है तो उसकी प्रोसेस में एक, एक मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस के अंदर एक स्टेप आती है ऑक्सीडेशन ऑफ फूड। तो ऑक्सीडेशन ऑफ फूड के अंदर क्या होता है, हर बार approximately ten M L of water है वो क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है। जब भी फैट है, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन है, इनका जब ऑक्सीडेशन होगा तो उस ऑक्सीडेशन के अंदर क्या होगा, आप देखेंगे कि उस ऑक्सीडे उस उस ऑक्सीडेशन की प्रोसेस के अंदर क्या होगा, about ten M L of water, यहाँ पर देखिए, ठीक है, about ten M L of water है वो रिलीज हो रहा है। तो हमारे पास वाटर है वो कहाँ कहाँ से पहुँच गया, ऑक्सीडेशन प्रोसेस से पहुँच गया, हमने खाने के साथ जो भी पानी पिया वो हो गया, फिर खाने में हमने जो भी लिक्विड लिया वो हो गया, एक हमने क्या किया ओरली ड्रिंकिंग वाटर किया, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गए Fluid Intake के। नेक्स्ट हम देखते हैं, ठीक है, अब ओरली, अब देखिए जो कैलकुलेशन बिठाते हैं, कैलकुलेशन करते हैं कि ओरली इंजेस्टेड वाटर है तो नॉर्मली हम बारह सौ से पंद्रह सौ एम एल पानी एक दिन के अंदर पी लेते हैं। कितना पीते हैं, बारह सौ से पंद्रह सौ एम एल, ठीक है। यहाँ पर हम Fluid Intake और fluid output की इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि बॉडी के अंदर एक रेंज के अंदर बैलेंस होना जरूरी होता है। हमारी बॉडी के अंदर मैंने इस जब से ही fluid and electrolytes का चैप्टर अपना शुरू हुआ है, यूनिट जब शुरू हुई है तब से मैं बता रहा हूँ कि बॉडी के अंदर फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट एक नॉर्मल रेंज के अंदर है और वो उसी रेंज के अंदर मेंटेन रहने चाहिए, वही इक्विलिब्रियम वहाँ पे मेंटेन होना चाहिए, तभी जाकर के बॉडी का homeostasis, homeostasis मतलब बॉडी का जो इंटरनल एनवायरनमेंट है वो स्टेबल होगा, और स्टेबल होगा तो वो अपनी बेटर से बेटर या बेस्ट परफॉर्मेंस है वो कर पाता है। तो उस कंडीशन के अंदर आपको क्या, हमें क्या, हमें क्या करना होता है कि जो भी Fluid Intake और fluid output है उसको हमें मेजर करके रखना होता है, दोनों बैलेंस के अंदर होना चाहिए। तो Fluid Intake की बात करें तो इंजेस्टेड वाटर हम खाने के साथ या फिर जब ड्रिंकिंग वाटर है, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ड्रिंकिंग वाटर, ठीक है, आप अकेला पानी पी रहे हो, पानी पी रहे हो बारह सौ से पंद्रह सौ एम एल, और खाने के साथ जो पी रहे हो वो जो भी लिक्विड आपने खाने में लिया उसमें क्या है आठ सौ से ग्यारह सौ M L liquid, liquid with water, liquid with water, ठीक है, liquid with food, sorry liquid with food, आपने खाने के यहाँ लिक्विड फूड मान लो इसको, विथ को हटा दो, ठीक है, आपने कुछ भी खाने के अंदर ऐसा लिया हो जो लिक्विड हो, ठीक है, तो वो हो सकता है आपका लिक्विड फूड, ठीक है, तो ये हो सकता है आप, ठीक है। दूसरा मेटाबॉलिक ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीडेशन की प्रोसेस के अंदर अबाउट थ्री हंड्रेड एम एल है वो वाटर क्या हो रहा है आपको मिल रहा है, ठीक है। जब भी ऑक्सीडेशन होगा कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन का जब भी ऑक्सीडेशन होगा तो उसके अंदर हमने देखा था कि about ten M L of water है हर बार रिलीज हो रहा है। तो कंटिन्यूसली प्रोसेस चलेगी तो पूरे दिन में हम ये मान लेते हैं कि उसमें तीन सौ एम एल है वो पानी हमें मिल जाता है। तो देखिए कितना हो गया, एक तरफ तो हो गए दो हज़ार और एक तरफ कितने हो गए पंद्रह, अट्ठाईस सौ, दो हज़ार से लेकर के अट्ठाईस सौ एम एल वाटर है वो हम क्या कर रहे हैं, रेगुलरली ड्रिंकिंग कर रहे हैं, ठीक है। ये हमारा इनपुट है in case of normal phenomena. जब बॉडी के अंदर कोई डिजीज कंडीशन नहीं है, बॉडी के अंदर कोई भी डिसेबिलिटी नहीं है, उस कंडीशन के अंदर हम क्या कर रहे हैं, एक इंडिविजुअल है, कोई भी इंडिविजुअल है, कोई भी इंडिविजुअल है, वो क्या कर रहा है, 2000 से 2800 एम एल, मतलब कि 2 लीटर से 2.5 लीटर पानी है वो रेगुलरली इनटेक कर रहा है। ये उसका क्या है, इनटेक है, फ्लूइड का इनटेक है, ठीक है। इनटेक कहाँ कहाँ से किया उसने, हो सकता है वो पानी पी सकता है, ठीक है, प्योर ड्रिंकिंग वाटर हो सकता है, उसके बाद लिक्विड फूड हो सकता है, और फूड के ऑक्सीडेशन की, जो भी फूड उसने खाया है उसका ऑक्सीडेशन होगा और उस ऑक्सीडेशन के प्रोसेस के अंदर about ten M L of water है वो हर बार रिलीज होगा। और ऑक्सीडेशन किसका होगा, फैट, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का। नेक्स्ट में बात करते हैं fluid output, ठीक है। तो ये सारा जो 2000 से लेकर के 2800 एम एल तक आपने जो फ्लूइड लिया है वो क्या था, fluid intake था। अब हम बात करते हैं fluid output की, कि भाई फ्लूइड का आउटपुट कहाँ से मिलेगा, कि जो फ्लूइड आपने लिया है वो बैलेंस कैसे होगा या फिर वो कैसे बाहर आएगा, तो वो सारा हम अब देखते हैं, ठीक है। तो जो भी फ्लूइड का आउटपुट होता है, फ्लूइड का आउटपुट होता है उसके अंदर क्या होता है, एक सबसे मेजर ऑर्गन है, वाइटल ऑर्गन है, वाइटल ऑर्गन किडनी क्या है, एक वाइटल ऑर्गन है। तो किडनी फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट के बैलेंस के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, बहुत ही मेजर रोल प्ले करती है फ्लूइड और electrolyte balance के अंदर, क्योंकि हम सब देखते हैं कि यूरिन का फॉर्मेशन, यूरिन के अंदर जो वाटर होता है उसका एब्जॉर्प्शन, यूरिन के अंदर जो बहुत सारे electrolytes होते हैं जो भी ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन के थ्रू फिल्ट्रेशन या ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस से फिल्ट्रेशन के थ्रू वो छन के आगे की तरफ सेमिनिफेरस जो ये कलेक्टिंग डक्ट, डक्ट है, लूप ऑफ हेनले है, प्रॉक्सिमल कन्वोलेटेड ट्यूबुल्स हैं या डिस्टल कन्वोलेटेड ट्यूबुल्स हैं, इन सब के अंदर वो आ गए, तो वहाँ से उनका वापस से रीअब्जॉर्प्शन करने का काम कौन कर रहा है, किडनी करती है। और इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि किडनी हमारी बॉडी के अंदर fluid and electrolyte balance को मेंटेन रखने के लिए क्या करती है, मेजर से मेजर रोल प्ले करती है, मतलब एक वाइटल रोल प्ले करती है fluid and electrolyte को बैलेंस करने के लिए कौन, किडनी। अगर किसी इंडिविजुअल या किसी भी पेशेंट की किडनी है वो डैमेज हो रही है तो उस कंडीशन के अंदर सबसे पहले जो प्रॉब्लम उसको आएगी वो प्रॉब्लम आएगी fluid and electrolytes की आएगी, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं, पहला तो वाटर ये किडनी ने देख लिया, उसके बाद क्या होता है कि water loss through skin, skin के थ्रू जो वाटर का लॉस होता है, ठीक है, वो होता है 600 से 800 एम एल, 600 से 800 एम एल होता है। और उस स्किन के थ्रू जो वाटर का लॉस हो रहा है उसे क्या कहते हैं, इनसेंसिबल लॉस। इनसेंसिबल लॉस का मतलब क्या हुआ, इनसेंसिबल लॉस का यहाँ पे स्टूडेंट्स मतलब ये है कि आप अनअवेयर हो, ठीक है, आप अनअवेयर हो आपकी बॉडी से कितना वाटर है वो जो आउटपुट हो चुका है, कितना वाटर है वो निकल चुका है, ठीक है, कितना लिक्विड कितना फ्लूइड है वो निकल चुका है। स्किन के थ्रू जो भी जाएगा उसके थ्रू आप अनअवेयर हो, ठीक है, वो इनसेंसिबल, आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। जैसे कि स्वेटिंग हो रही है, ठीक है। कभी कभी ऐसी कंडीशन होती है कि हमें पता भी नहीं लगता कि स्वेटिंग हो रही है, लेकिन स्वेटिंग है वो अंदर ही अंदर होती रहती है। तो उसके थ्रू पूरे दिन के अंदर अगर हम कैलकुलेट करें तो हम ये मानते हैं कि 600 से 600 से 800 एम एल वाटर है वो स्किन के थ्रू क्या हो रहा है, इनसेंसिबल लॉस हो रहा है। 600 से 800 एम एल है वो क्या है, इनसेंसिबल लॉस है, ठीक है। नेक्स्ट वन है वाटर लॉस बाय प्रेस्पिरेशन, परसिपिरेशन, ठीक है। टेम्परेचर, परसिपिरेशन का मतलब यहाँ पर ये होगा कि जो एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है, परसिपिरेशन का मतलब है यहाँ पे जो एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है उसके साथ बॉडी जो बैलेंस बनाती है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आप बहुत ही गर्म स्थान वाली जगह पे गए, ठीक है, कोई भी ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी है, ठीक है, जैसे चेन्नई है, मद्रास है, इस साइड में आप चले गए, साउथ की साइड में गर्मियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, तो उस साइड में अगर आप चले जाते हो तो उस कंडीशन के अंदर क्या होता है, आपकी बॉडी से एक्सेसिव स्वेटिंग होगी। क्यों होगी? ताकि बॉडी का homeostasis मेंटेन रहे, बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो मेंटेन रहे। बॉडी क्या करेगी, वाटर रिलीज करके आपकी स्किन के ऊपर रखेगी और जो एयर के कॉन्टेक्ट में आएगा तो वो क्या वाटर क्या हो जाएगा, ठंडा। ठंडा होने से आपकी बॉडी की क्या होगी, आपकी बॉडी की, वो आपकी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये एक प्रेस्पिरेशन है, उसके थ्रू हम अगर बात करें तो ठीक है, जो वो उसके थ्रू अगर हम बात करें तो वाटर लॉस है वो अनइनसेंसिबल जैसा ही होता है, उसमें भी इतना हमें पता नहीं चलता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं लंग्स के थ्रू वाटर का लॉस, ठीक है, वाटर लॉस फ्रॉम लंग्स, ठीक है, लंग्स के थ्रू वाटर का लॉस। आप कोई कहेगा कि लंग्स के थ्रू वाटर का लॉस कैसे हो सकता है, ठीक है, जैसे भी, जैसे अभी हम बताते हैं आपको, जैसे कभी आपने देखा होगा कि ना आप जैसे बहुत सारे जैसे बहुत ज़्यादा ठंड में जा रहे हो तो आपके मुंह से हवा निकल रही है, धुआं निकल रहा होता है, ठीक है, तो वो स्टीम होती है, ठीक है, और वो स्टीम को अगर आप देखोगे तो उसके अंदर क्या होता है, वाटर ही होता है। आप कभी महसूस करना उस चीज़ को, तो अगर लंग्स के जैसे भी हम बोल रहे हैं, बोलते टाइम क्या हो रहा है, मुंह से हवा बाहर आ रही है, मुंह से हवा बाहर आ रही है, तो क्या हो रहा है वहाँ पे, वहाँ पे जो स्टीम है, जो हवा है वो क्या है, गर्म है, उसके अंदर पानी है, ठीक है। आप देख लीजिएगा इसको खुद फील करके, आप प्रैक्टिकल करके आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो जो लंग्स के थ्रू जो वाटर का लॉस होगा वो होगा क्या होगा, इनसेंसिबल लॉस, वो भी एक इनसेंसिबल लॉस है। इनसेंसिबल लॉस का मतलब है कि मुझे पता नहीं है, जैसे मैं अभी कितना बोल रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब इस एक्सप्लेनेशन या जब मैं बोल रहा हूँ तो मेरे मुंह से जो भी हवा निकल रही है, ठीक है, हवा नहीं निकलेगी तो आवाज़ ही नहीं आएगी, ठीक है। अब जो आवाज़ निकल रही है उस आवाज़ से क्या हो रहा है, उस आवाज़ के साथ क्या हो रहा है, जो जो हमारी बॉडी के अंदर जो वाटर है वो भी रिलीज हो रहा है, ठीक है। तो कितना वाटर लॉस होगा इसका हम आइडिया भी नहीं लगा पाते, लेकिन एक रफली आइडिया मानते हैं 400 से 600 एम एल वाटर है वो लंग्स के थ्रू हम रिलीज कर देते हैं या लंग्स के थ्रू आउटपुट हो जाता है, ठीक है। 400 से 600 एम एल है वो एक दिन के अंदर आउटपुट होता है, ठीक है। लार्ज क्वांटिटी के अंदर अगर हम बात करें, ठीक है, नेक्स्ट वन है कि लार्ज क्वांटिटी का वाटर है वो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के अंदर मिलता है, क्योंकि हम पीते हैं वो भी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के अंदर जाता है, मेटाबॉलिज्म हो रहा है किसी फूड का, वो भी कहाँ से जा रहा है, वो भी वो लिक्विड लिया वो भी जीआई ट्रैक्ट में चला गया, पानी पिया वो भी जीआई ट्रैक्ट में चला गया, और पानी का ऑक्सीडे मतलब जो फूड है उसका ऑक्सीडेशन हुआ, तो ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन के प्रोसेस में हमने देखा था, अभी हमने ऊपर की स्लाइड्स के अंदर हमने देखा था कि हमने दस एम एल वाटर है वो हर ऑक्सीडेशन की प्रोसेस के अंदर रिलीज हो रहा है। तो ये सारा कहाँ है, जीआई ट्रैक्ट के अंदर जा रहा है, ठीक है। तो जीआई ट्रैक्ट के अंदर जो जो मेजर फ्लूइड है, ठीक है, जीआई ट्रैक्ट में क्या होता है, जो मेजर फ्लूइड है, मेजर फ्लूइड जीआई ट्रैक्ट के अंदर ही आ रहा है, लेकिन वहां से क्या कर लिया जाता है, रीएब्जॉर्ब, ऑलमोस्ट ऑल उस फ्लूइड को क्या कर लिया जाता है, रीएब्जॉर्ब कर लिया जाता है, ठीक है। तो वाटर लॉस की बात करें तो वाटर लॉस की अगर हम बात करें तो थ्रू स्किन कर रहे हैं, हमारी बॉडी से जो भी वाटर लॉस हो रहा है वो कहाँ कहाँ से होता है, थ्रू स्किन, स्किन के थ्रू हो रहा है, ठीक है। कितना हो रहा है, 600 से 800 एम एल, ठीक है। दूसरा है प्रेस्पायरेशन, प्रेस्पायरेशन नो आइडिया, इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है एक्चुअल, लेकिन इसके थ्रू भी वाटर का लॉस है वो होता है, ठीक है। नेक्स्ट वन है लंग्स, स्किन के थ्रू होता है, पर्सपायरेशन थ्रू स्किन, ठीक है। लंग्स, तो ये इसी के अंदर इंक्लूड कर दिया गया है। लंग्स के थ्रू बात करें तो 400 से 600 एम एल, ठीक है। समझ में आ रहा होगा, आई होप आप लोगों को मेरे द्वारा प्रोवाइड किया गया लेक्चर है वो समझ में आ रहे होंगे। प्लीज़ अगर किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं डेफिनेटली उसका आंसर करूँगा, ठीक है। लंग्स के थ्रू बात करें तो 400 से 600 एम एल लॉस हो रहा है, ठीक है। तो ये सारा हो गया है हमारा जो लॉस है, ठीक है। अब इसमें देखिएगा आप, ठीक है, और किडनी के थ्रू कितना जाएगा, किडनी के थ्रू अगर हम बात करें तो 1200 से 1500 एम एल चला जाता है, इतना तो यूरिन बन ही जाता है, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट चलते हैं अपन। In case of in case of severe diarrhoea, जब बॉडी के अंदर या किसी भी इंडिविजुअल को जब सीवियर डायरिया हो जाता है तो उसकी बॉडी से large amount of fluid fluid and electrolytes, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, इस स्पेलिंग को करेक्ट कर लीजिएगा, fluid and electrolyte, fluid and electrolyte lost होते हैं जब भी किसी in case of diarrhoea, diarrhoea के केस के अंदर क्या होता है, रीअब्जॉर्प्शन नहीं होते, ठीक है। डायरिया के अंदर की डायरिया के केस के अंदर क्या होता है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल मोटिलिटी इतनी बढ़ जाती है कि बॉडी के जो जो जीआई ट्रैक्ट है उसके अंदर एब्जॉर्प्शन है वो कंप्लीटली नहीं हो पाते और कंप्लीटली नहीं होने की वजह से क्या होता है, डायरिया के साथ स्टूल के साथ वो क्या हो जाता है, जो भी न्यूट्रिएंट्स है वो बाहर निकल जाते हैं। तो इसलिए क्या होता है वहाँ पे major fluid in case of diarrhoea fluid and electrolyte, fluid and electrolytes का क्या हो जाता है, इम्बैलेंस हो जाता है, वहाँ पर क्या हो जाता है, fluid and electrolytes का क्या हो जाता है, इम्बैलेंस हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं fluid output की। नेक्स्ट हम बात करते हैं fluid output की। तो fluid output की बात करें कि कहाँ से कितना फ्लूइड है वो बाहर निकल रहा है हमारी बॉडी से, ठीक है। कहाँ से कितना गया था वो हमने बता दिया कि भाई हमने ड्रिंकिंग वाटर किया था, ड्रिंकिंग वाटर के साथ 1200 से 1500 एम एल हमने वो लिया, ड्रिंकिंग वाटर लिया था, 600 से 800 एम एल हमने क्या लिया है आपका लिक्विड इंजेस्ट किया है, ठीक है। और ऑक्सीडेशन की प्रोसेस के अंदर ऐसे करके हमने 2000 से 2800 एम एल तक का कैलकुलेशन किया है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं fluid output की। अब बॉडी से fluid output कितना हुआ, मैंने अभी स्टार्ट क्लास के स्टार्टिंग में आपको ये बताया था कि हमें जब भी हम किसी भी इंडिविजुअल का fluid and electrolyte देख रहे हैं तो हमें मेजर है, मोस्ट कॉमन हमारे लिए ये होगा कि हम उस इंडिविजुअल का Fluid Intake और fluid output देखें, उससे हमें आइडिया लग जाता है, ठीक है। तो हम बात करते हैं किडनी। किडनी के थ्रू नॉर्मली हम क्या करते हैं, 1500 एम एल है वो यूरिन एक दिन के अंदर है वो एक्सक्रिएट कर दिया जाता है। स्किन के थ्रू कितना हो रहा था, 600 से 800 एम एल, और स्किन के थ्रू जो लॉस होगा उसका हमें पता नहीं चलता, इसलिए हम उसे क्या कहते हैं, इनसेंसिबल लॉस, ठीक है। वाया लंग्स, लंग्स के थ्रू 400 से 600 एम एल है, लेकिन ये भी एक क्या है, इनसेंसिबल लॉस है, ठीक है। ये दोनों क्या है, insensible loss, insensible loss. Insensible loss का स्टूडेंट्स यहाँ पे मतलब यही है कि इसका हमें आइडिया नहीं लगता है। जीआई ट्रैक्ट, जीआई ट्रैक्ट के थ्रू स्टूल के थ्रू पास कर देते हैं अपन कितना, 100 एम एल, लगभग 100 एम एल ऑफ वाटर है वो निकल जाता है। तो ये सारा है आउटपुट। अभी जो उससे पहले पढ़ा था वो सारा था इनपुट और ये, ये वाला है सारा आउटपुट। तो अब आउटपुट की बात करें, ठीक है, तो आउटपुट में आप कैलकुलेशन करके देख लो स्टूडेंट्स, इसके अंदर आप जैसे ही देखोगे तो उसमें आप देखोगे कि कितना हमें यहाँ पे कैलकुलेट करके ये देखना है कि कितना अमाउंट है वो बाहर निकल रहा है। तो ठीक है, देखते हैं अपन कैलकुलेट करके, ठीक है। पहले अपना 1500 एम एल है, फिर 600, फिर है 600, 600 से फिर से 600 से 800 एम एल आ गया, 600 से 800 के बाद है 400 से 600 एम एल आ गया, और ये आ गया हमारा 100 एम एल, ठीक है। ये हो गया हमारा, इधर आ गया 3000, ठीक है, और इधर आ जाएगा आपका लगभग 3000 है। एक रफली आइडिया ले लेते हैं, एक रफली आइडिया ले लेते हैं। तो रफली आइडिया के अंदर हम देख रहे हैं कि 3000 एम एल, लगभग ढाई हज़ार से 3000 एम एल अपन क्या कर रहे हैं, ढाई हज़ार, दो हज़ार पाँच सौ, ठीक है, 2500 से 3000 एम एल, पच्चीस सौ एम एल से लेकर के 3000 एम एल तक हम क्या कर रहे हैं, फ्लूइड का लॉस हो रहा है। इसका मतलब है कि जो हमारी बॉडी के अंदर homeostasis मेंटेन रखने के लिए जो ज़रूरी था, मतलब हम 2200 से 2800 एम एल का इंटेक कर रहे थे, ठीक है, और अब हम 2500 से कितना 3000 एम एल तक का वो फ्लूइड है वो क्या कर रहे हैं, अपनी बॉडी से एक्सक्रिएट कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि बॉडी ने क्या किया, ऑटोमेटिकली बैलेंस कर दिया, किडनी के थ्रू क्या कर दिया, किडनी है, जीआई ट्रैक्ट है, लंग्स हैं और स्किन है, इनके थ्रू क्या कर दिया, फ्लूइड का क्या कर दिया, बैलेंस कर दिया, ठीक है। बैलेंस करने का मतलब है कि बॉडी का homeostasis मेंटेन है।
मेरा इस क्लास का पर्पज़ यही था कि आपको ये बताना है कि फ्लूइड का इंटेक कहाँ से हो रहा है, कितना हो रहा है, और दूसरा था कि फ्लूइड का आउटपुट कहाँ से हो रहा है, क्योंकि इंटेक आउटपुट जैसे ही आप nursing as a nursing officer duty करोगे वार्ड में, एम्स में, जहाँ भी आपका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है, वहाँ पर आप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यही देखोगे fluid and electrolyte balance. जब भी किसी पे कोई ऐसा पेशेंट आता है, ठीक है, क्रिटिकली पेशेंट्स के अंदर जो डायरिया वगैरह के केस होते हैं उनके अंदर हम क्या करते हैं, मोस्टली इंटेक और आउटपुट चार्ट को मेंटेन करते हैं, ताकि हमें ये आइडिया हो कि इंटेक कितना हो रहा है और आउटपुट कितना हो रहा है। अगर मान लीजिए इंटेक कम और आउटपुट ज़्यादा हो रहा है, इसका मतलब बॉडी जो जो भी इंडिविजुअल है, जो भी हमारा पेशेंट है, वो क्या होता जा रहा है, डिहाइड्रेट होता जा रहा है, और उसको हमें क्या करना है, अब मैनेज करना है। यही इसीलिए मैंने ये टॉपिक सेलेक्ट किया आज का। नेक्स्ट वन है, जो भी पेशेंट है, मान लीजिए किसी पेशेंट है उसको क्या हो रहा है, आपके किसी पेशेंट को क्या हो रहा है, डायरिया हो रहा है, इन केस ऑफ डायरिया, ठीक है, उस पेशेंट को सबसे ज़्यादा हाई रिस्क होता है। हाई रिस्क किसका होता है, fluid and electrolyte imbalance का, ठीक है, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस का। जो भी आपका पेशेंट है उस पेशेंट को अगर अगर उस पेशेंट को patient with diarrhoea is at high risk of fluid and electrolyte imbalance, जो भी आपका पेशेंट है उसको क्या होगा, डायरिया का अगर कोई पेशेंट है तो उसके अंदर fluid and electrolyte most commonly है या वो रिस्क पे है, ठीक है। एज ए nursing officer अब हमारी प्रायर रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि हम उसके इंटेक आउटपुट को मैनेज करें, मॉनिटर करें, मॉनिटर करके हम जो भी हेल्थ केयर प्रोवाइडर है, जो भी कंसल्ट डॉक्टर है, उसको हम बताएं कि सर इसका इंटेक इतना, आउटपुट ज़्यादा आ रहा है। उस कंडीशन के अंदर हम क्या करते, जो भी डॉक्टर होंगे वो क्या करेंगे, हमें कोई भी इंट्रावीनस फ्लूइड है वगैरह जो कुछ भी हमें एडमिनिस्टर करना है पेशेंट को, वो हमें एडवाइस कर देंगे। तो जब भी किसी पेशेंट, जो भी आपका, अगर कोई आप किसी पेशेंट है एज ए nursing officer जब आप वार्ड में ड्यूटी कर रहे हो, उस कंडीशन के अंदर आप देखते हो, देखो कि आपका कोई पेशेंट है वो डायरिया का है, तो डायरिया के पेशेंट के अंदर क्या होता है, रिस्क बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, बहुत ही मेजर रिस्क होता है किस चीज़ का, fluid and electrolyte imbalance का। वहाँ पे बहुत जल्दी और बहुत सारे और अदर कॉम्प्लिकेशंस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अभी हम बात कर रहे हैं फ्लूइड की, इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में हम जैसे जैसे यूनिट के अंदर आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे हम इसमें इलेक्ट्रोलाइट्स की बातें भी करते रहेंगे। देखेंगे कैल्शियम क्या, कैसे कैल्शियम हाइपोकैल्शियम में कैसे हो रहा है, हाइपो हाइपर कैसे हो रहा है, हाइपोकैलेमिया कैसे हो रहा है, हाइपरकैलेमिया कैसे हो रहा है, ये सारी चीज़ें हम इसमें इस यूनिट के अंदर हम डिस्कस कर लेंगे। नेक्स्ट है maintaining of fluid and electrolyte balance, कि फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट का बैलेंस का मेंटेनेंस कैसे हो रहा है, ठीक है। तो मेंटेनेंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ स्टूडेंट यही है कि हमारी बॉडी क्या करती है अपने homeostasis को मेंटेन रखने के लिए। बॉडी क्या कर रही है अपने homeostasis, ठीक है, homeostasis का यहाँ पे मतलब है इंटरनल एनवायरनमेंट, बॉडी का इंटरनल एनवायरनमेंट, बॉडी का इंटरनल, हमारी बॉडी का जो इंटरनल एनवायरनमेंट है उसको हमारी बॉडी क्या चाहती है, एक स्टेबल कंडीशन के अंदर रखने की ज़रूरत है। अब उसको, अब जो बॉडी है वो यही कोशिश करती है कि मैं इसको homeostasis को मेंटेन रखूँ, एक स्टेबल कंडीशन के अंदर रखूँ, ठीक है। तो हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है कि ऐसी एबिलिटीज़ होती हैं। एबिलिटीज़ का मतलब देखिए आपने अभी देखा कि आपने जो भी फ्लूइड फूड इंजेस्ट या फ्लूइड इंजेस्ट किया था उसको क्या कर दिया बॉडी ने, ऑटोमेटिकली बैलेंस करके उसको क्या कर दिया, बाहर निकाल दिया। तो जब भी fluid and electrolyte balance है वो हमें मेजर इंपॉर्टेंट है मेंटेन करना। जब भी बॉडी का homeostasis मेंटेन है, इसका मतलब है कि बॉडी क्या कर रही है, बॉडी की जो एबिलिटी है तो इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन रखने की है वो इंटैक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट वन है, जब भी किसी पेशेंट के अंदर, जब भी किसी पेशेंट की, जब भी आपका पेशेंट है उसके अंदर फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट की डिफिशियंसी हो रही है, डेफिसिट होता जा रहा है, तो उस कंडीशन के अंदर हम क्या कर सकते हैं, फ्लूइड जो भी पेशेंट है उसको हम ओरली फ्लूइड दे करके उस जो भी कमी हो रही है वाटर की, जो भी फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट्स की जो कमी हो रही है उसको हम ओरल इनटेक के थ्रू कर सकते हैं। इनटेक फूड और वाटर, फूड और वाटर का इनटेक करवा करके हम कर सकते हैं। और मान लीजिए आपका फ्लूइड जो भी पेशेंट है वो फूड जो ओरली है वो नहीं ले पा रहा है, ओरली डाइट वगैरह नहीं ले पा रहा है, ओरली लिक्विड है उसको चाहे अलाउ नहीं है किसी भी कंडीशन की वजह से, ठीक है, चाहे कोई सर्जरी वर्जरी हुई हुई उसकी, उस वजह से उसको अलाउ नहीं होगा, या फिर हो सकता है वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकली इल हो, तो उस कंडीशन के अंदर अगर वो ओरली नहीं ले पा रहा है तो हम क्या करेंगे, इंट्रावीनस फ्लूइड और मेडिकेशन से, इंट्रावीनस सॉल्यूशन है उनका यूज़ करके हम क्या करेंगे, पेशेंट के फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट्स को हम क्या करेंगे, मेंटेन करने की कोशिश करेंगे। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट को बैलेंस करने के लिए या इनके बैलेंस, इनके इक्विलिब्रियम के लिए किडनी सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि किडनी ही, किडनी से क्या होता है, हमने देखा था कि मेजर जो आउटपुट था वो कितना था किडनी के थ्रू, पंद्रह सौ एम एल यूरिन के थ्रू, जो भी है पंद्रह सौ एम एल है वो यूरिन के थ्रू आप एक्सक्रिएट कर रहे थे। तो इसका मतलब है किडनी सबसे इंपॉर्टेंट है बॉडी के अंदर फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट के बैलेंस को मेंटेन रखने के लिए। नेक्स्ट वन है एल्डोस्टेरोन हार्मोन, आपने सामने सुना होगा, ठीक है। एल्डोस्टेरोन हार्मोन है जो कि कहाँ से रिलीज होता है, कॉर्टेक्स ऑफ एड्रिनल ग्लैंड। कहाँ से रिलीज होता है, cortex, cortex of adrenal gland. Cortex of adrenal gland से कौन सा हार्मोन रिलीज होगा, एल्डोस्टेरोन हार्मोन रिलीज होता है, ठीक है। ये क्या करता है, जो भी फ्लूइड है उसके बैलेंस को मेंटेन करता है, ठीक है। फ्लूइड के बैलेंस को मेंटेन क्या करता है, कैसे करेगा, ये क्या करता है, सोडियम के रीअब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। वाटर एंड सोडियम के रीअब्जॉर्प्शन को क्या कर देता है, ये बढ़ा देता है, ठीक है। जो एल्डोस्टेरोन हार्मोन है, एल्डोस्टेरोन हार्मोन हार्मोन है वो कहाँ से आया, वो आया है साहब cortex of, cortex of adrenal gland, cortex of adrenal gland, cortex of adrenal gland से क्या रिलीज हुआ, एड्रिनल एल्डोस्टेरोन हार्मोन रिलीज हुआ। अब ये एल्डोस्टेरोन क्या करेगा, loop of Henle, loop of Henle, loop of Henle और पीसीटी और डीसीटी, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स और प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, इनके ऊपर जाकर के किडनी के अंदर नेफ्रॉन के अंदर ये सारे स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है। नेफ्रॉन, नेफ्रॉन के अंदर ये सारे स्ट्रक्चर्स हैं, इनके ऊपर जाकर के एक्ट करेगा और वहाँ पर एक्ट करके क्या करेगा, increase the increase the reabsorption of increase the reabsorption of किसका, वाटर एंड सोडियम। एल्डोस्टेरोन क्या कर रहा है, आप जब भी याद रखिएगा, जब भी आप एल्डोस्टेरोन का नाम आता है तो याद रखिएगा कि एल्डोस्टेरोन क्या करेगा, एल्डोस्टेरोन सोडियम और वाटर के रीअब्जॉर्प्शन को क्या कर देगा, इंक्रीज कर देगा। अगर बॉडी से बहुत ज़्यादा फ्लूइड बाहर जा रहा है तो एल्डोस्टेरोन रिलीज होगा, ठीक है, कॉर्टेक्स ऑफ एड्रिनल ग्लैंड से एल्डोस्टेरोन रिलीज होगा, वो जाकर के पीसीटी, डीसीटी और लूप ऑफ हेनले पे काम करेगा, कलेक्टिंग डक्ट पे काम करेगा, एक्ट करेगा, ठीक है, नेफ्रॉन की कलेक्टिंग डक्ट इनके ऊपर काम करेगा और वहाँ से क्या करेगा, सोडियम और वाटर के रीअब्जॉर्प्शन को क्या कर देगा, बढ़ा देगा, ठीक है, इन केस ऑफ बहुत ज़्यादा जब डिहाइड्रेशन हो रहा है। लेकिन मान लीजिए बॉडी के अंदर पहले से फ्लूइड बहुत ज़्यादा हो गया है, उसको मैनेज करना है, तो क्या होगा, anti diuretic hormone posterior pituitary gland से रिलीज होगा, ठीक है। एंटी डायूरेटिक हार्मोन है जो कहाँ से रिलीज होता है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से। जब भी हमने अभी थोड़े दिनों पहले जब हमने ऑक्सीटोसिन की क्लास पढ़ी थी तो उस कंडीशन के अंदर हमने एडीएच के बारे में पढ़ा था कि ऑक्सीटोसिन के बारे में पढ़ा था कि अगर हाई डोज ऑफ ऑक्सीटोसिन अगर हम दे देते हैं तो उस कंडीशन के अंदर ऑक्सीटो जो ऑक्सीटोसिन है वो एडीएच के जैसे काम करने लग जाता है। तो यहाँ पे हम केवल एडीएच की बात कर रहे हैं कि एडीएच पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से हार्मोन जो रिलीज होता है वो क्या कर देता है, रेगुलेट करता है वाटर के रीअब्जॉर्प्शन को। एंटी डायूरेटिक हार्मोन है, ठीक है, एंटी डायूरेटिक हार्मोन, एडीएच का फुल फॉर्म है एंटी डायूरेटिक हार्मोन। तो इसके अंदर क्या होता है, ये वाटर के एब्जॉर्प्शन को क्या करता है, रेगुलेट करता है। तो इस तरह से एल्डोस्टेरोन और ये क्या कर रहे हैं, एडीएच, एल्डोस्टेरोन और एडीएच क्या कर रहे हैं, एक मेजर रोल प्ले कर रहे हैं वाटर और सोडियम के बैलेंस के लिए। आई होप मेरे द्वारा प्रोवाइड किया गया लेक्चर आपको आपकी प्रिपरेशन में हेल्प कर रहा होगा। प्लीज़ अगर किसी स्टूडेंट को क्लास से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप अपना सवाल छोड़ सकते हैं, मैं डेफिनेटली उसका आंसर करूँगा। नेक्स्ट वन है nursing की पॉइंट, ठीक है। nursing की पॉइंट की बात करें तो ये है क्या है कि हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब भी हम नर्सिंग केयर प्रोवाइड कर रहे हैं पेशेंट को तो हमें ध्यान रखने की बात है, ठीक है। नर्सिंग इंपॉर्टेंट, अगर आपका पेशेंट, अगर आप किसी पेशेंट का फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस है, अगर आपका कोई पेशेंट, आपको पेशेंट मिला है नर्सिंग केयर करने के लिए और आपके पेशेंट का फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस है, तो उस कंडीशन के अंदर क्या करना है, एज ए नर्स हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि हमें उस पेशेंट के कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को भी मॉनिटर करना है। हमें क्या करना है, उस पेशेंट के कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को, respiratory system, neurological system, musculoskeletal, renal, इंटिक skin और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल स्टेटस, ये सारे जो मतलब पूरी बॉडी को हमें क्या करना है, उसकी क्लोजली मॉनिटर करना है। क्लोजली मॉनिटर करने का मतलब है कोई भी deviation, normal normal sign and symptom या नॉर्मल जो जो कंडीशन है, नॉर्मल फंक्शनिंग है, उससे अगर कोई अल्ट्रेशन आपको देखने को मिल रहा है, मान लीजिए फ्लूइड बहुत ज़्यादा लॉस हो गया, उस कंडीशन के अंदर सोडियम की कमी हो गई है, हाइपोनेट्रीमिया हो गया है, हाइपरकैलेमिया हो गया है पेशेंट को, ठीक है, कैल्शियम की डिफिशियंसी हो गई, कैल्शियम की डिफिशियंसी हो गई है, तो ये सारी चीज़ें हमें क्या करनी है, क्लोजली मॉनिटर करनी है। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि फ्लूइड कम हो गया तो हमें एक स्किन से ही पता लग जाएगा, नहीं जी, ठीक है। बाकी सारे सिम्टम्स में भी, बाकी सारे सिस्टम्स के अंदर भी चेंजेज आने शुरू हो जाएंगे, जैसे कि हाइपोटेंशन हो जाएगा, टेकीकार्डिया होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें क्या करनी है, जब भी हम किसी डिहाइड्रेशन या कोई डायरिया का केस है या कोई फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस का हमारा पेशेंट है, तो उस कंडीशन के अंदर उस पेशेंट की केयर करते समय हमें क्या करना है, पूरे वाइटल ऑर्गन्स को, कार्डियो है, रेस्पिरेटरी है, मस्कुलोस्केलेटल है, स्किन है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल है, रीनल सिस्टम है, इन सारे सिस्टम्स को हमें क्या करना है, क्लोजली मॉनिटर करना है। कोई भी डेविएशन होता है तो हमें क्या करना है, इमीडिएटली हमारे हेल्थ केयर प्रोवाइडर को हमें क्या करना है, इन्फॉर्म करना है। आई होप आपको समझ में आया हो। आज की क्लास में इतना ही। आई होप मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे lecture videos आपकी nursing officer recruitment examination की प्रिपरेशन में आपकी हेल्प कर रहे होंगे। Please like, share and subscribe. Thank you so much.